मैं हूँ आयुश्मा और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट बॉलिव अटाक्चिस दिपिका पादिकोन एक एवोर्ट फंक्शन में पहुंची थी इस मौके पर उन्होंने अपने पीट दर्थ के बारे में बताया और अबिनेता इर्फान खान की खराब सेहत पर भी बात की इर्फान इन दिनों एक दोलब बेमारी से पीड़ित है और उनका इलाग चल रहा है इर्फान ने सोशल मीडिया में कहा कि जाच की रिपोर्ट आने के बाद ही वो अपनी कहानी बताएंगे इर्फान की खराब सेहत पर दिपिका का कहना है इन भी दो प्रहाँ नेहीन, इर्छ और यू अब्या इन प्रीर इन अबह रहाँ में ग्रफाश की तेज़ और जिए धिल्म दुकिसा आने सेज़ई परूल इन अज़ूरे इन हो प्राब में में भी इन फे इन किलिए प्राब सेहत आना बेर रहाँ है इमस्टली को जालगनु। यह इस जए ब्या है टूबस्टी लिए कि ऊपको अपटने लिए्टोछ्टी जए इस वह अपना को अपयों। I've had I think one of my most special I would say experiences as an actor with him Piku will be my all-time favorite and special films and I think he has a large part to play in that but that's it I mean I honestly I do not know I do not know where he is I do not know what has happened and I think like he has requested I think there are times when people just need to be left alone for some time and figure their lives out and I think we should respect that space that they have all requested for but like we said you know hope for the best and say a little prayer Thank you so much पिछले कई हफ़तों से दिपिका पीट और गले के पिछले भाग में तेज दर्द से जूज रही है डॉक्टर ने उन्हें तीन चान महीने अराम करने के लिए भी कहा है वो बताती हैं कि सभी लोगोंने मेरे लिए खूब रातनाएं की हैं अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ जल्दी मैं फिजियो थेरेपी का इलाज शुरू करूंगी फिलाल इस वीडियो में तना ही टेलिविशन और बॉलिवुट की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहे ये फिल्मी बीट